नमस्कार बच्चों, आपका बारहवीं कॉमर्स के विषय व्यवसाय अध्ययन की कक्षा में स्वागत है। बच्चों, हमने पिछली कक्षा में प्रथम अध्याय के भाग एक में प्रबंध के अर्थ, परिभाषा, विशेषताओं, उद्देश्यों, महत्व और प्रबंध के विभिन्न स्तरों का विस्तार से अध्ययन किया। बच्चों, आज की कक्षा में हम प्रबंध की प्रकृति, प्रबंध के कार्यों और समन्वय के अर्थ और इसकी आवश्यकता को समझेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं प्रबंध की प्रकृति से। बच्चों, विभिन्न प्रबंध विशेषज्ञों ने अपने अपने समय में प्रबंध की प्रकृति को भिन्न भिन्न प्रकार से व्यक्त किया है। इसी आधार पर प्रबंध की प्रकृति को हम तीन आयामों में अध्ययन करेंगे। पहला, प्रबंध एक कला के रूप में। दूसरा, प्रबंध एक विज्ञान के रूप में। तीसरा, प्रबंध एक पेशे के रूप में। नंबर एक, प्रबंध एक कला के रूप में। प्यारे बच्चों, वांछित परिणाम प्राप्त करने के लिए व्यक्तिगत कौशल एवं ज्ञान का प्रयोग करना ही कला कहलाता है। आइए कला के रूप में प्रबंध की विशेषताओं को जानते हैं। नंबर एक, सैद्धांतिक ज्ञान का होना। कला के प्रत्येक क्षेत्र में इसके सैद्धांतिक ज्ञान को प्राप्त करने के लिए क्रमबद्ध और व्यवस्थित विषय सामग्री उपलब्ध होती है। उदाहरण के लिए नृत्य, अभिनय अथवा संगीत के क्षेत्र में कई पुस्तकें व अन्य व्यवस्थित ज्ञान सामग्री हमारे आसपास देखने को मिल जाती है। प्रबंध में भी क्रमबद्ध और व्यवस्थित ज्ञान निकाय के रूप में प्रबंध के विभिन्न क्षेत्रों जैसे विपणन, वित्त व मानव संसाधन आदि पर पर्याप्त मात्रा में साहित्य व ज्ञान उपलब्ध है, जो प्रबंध के अध्ययन को प्राप्त करने में सहायता कर सकता है। इसलिए कला की यह विशेषता प्रबंध में भी विद्यमान है। नंबर दो, व्यक्तिगत योग्यता अनुसार उपयोग। कला एक अत्यंत व्यक्तिगत अवधारणा है, क्योंकि इस मूलभूत ज्ञान का उपयोग व्यक्ति व्यक्ति के अनुसार अलग-अलग होता है। उदाहरण के तौर पर दो कलाकार, दो लेखक, दो नर्तक या दो वक्ता आपस में अपनी कला के प्रदर्शन में भिन्नता रखते हैं। प्रबंध में भी सभी प्रबंधक समान प्रबंधकीय विचारों और सिद्धांतों को सीखते हैं, परंतु व्यक्तिगत कौशल और सृजनात्मकता का प्रयोग करके विभिन्न परिस्थितियों के अंतर्गत वे इन सिद्धांतों का कितनी अच्छी तरह से प्रयोग करते हैं, यह उनकी दक्षता पर निर्भर करता है। इसलिए कला की यह विशेषता भी प्रबंध में विद्यमान है। नंबर तीन, व्यवहार एवं रचनात्मकता पर आधारित। एक कलाकार को पूर्ण रूप से दक्षता प्राप्त करने तथा अच्छा प्रदर्शन करने के लिए नियमित अभ्यास की आवश्यकता होती है। बिना अभ्यास के पूर्ण दक्षता हासिल नहीं की जा सकती। ठीक उसी प्रकार प्रबंध की कुशलता भी अभ्यास एवं अनुभव द्वारा ही सुधरती है। प्रबंधक लगातार अभ्यास के द्वारा ही अपने कार्यों में पूर्ण रूप से विशेषज्ञ बन पाते हैं। अतः कला की यह विशेषता भी प्रबंध में विद्यमान होती है। कला के रूप में प्रबंध के अध्ययन करने से हमें पता चलता है कि कला की सभी विशेषताएं प्रबंध में उपस्थित हैं, इसलिए प्रबंध को दूसरों से काम लेने की कला के रूप में कहा जा सकता है।
प्रबंध की प्रकृति के रूप में दूसरा आयाम है प्रबंध एक विज्ञान के रूप में। किसी भी विषय का क्रमबद्ध ज्ञान विज्ञान कहलाता है। इसमें अवधारणाएँ, सिद्धांत, नियम व प्रयोग शामिल किए जाते हैं, जो दो या दो से अधिक कारकों के बीच कारण और परिणाम में संबंध स्थापित करते हैं। आइए अब विज्ञान के रूप में प्रबंध की विशेषताओं का अध्ययन करते हैं। नंबर एक, क्रमबद्ध ज्ञान समूह। विज्ञान ज्ञान का क्रमबद्ध समूह है। इसके सिद्धांत कारण एवं परिणाम के बीच संबंध स्थापित करते हैं। विज्ञान की तरह ही प्रबंध में भी क्रमबद्ध और व्यवस्थित विषय सामग्री उपलब्ध है, इसलिए विज्ञान की यह विशेषता प्रबंध में विद्यमान है। नंबर दो, परीक्षण पर आधारित सिद्धांत। वैज्ञानिक सिद्धांतों को पहले अवलोकन के माध्यम से विकसित किया जाता है और फिर नियंत्रित परिस्थितियों में बार-बार परीक्षण करके उनकी जांच की जाती है। ठीक इसी तरह प्रबंधक भी विभिन्न उपक्रमों में विभिन्न स्थितियों के अंतर्गत प्रबंधकीय सिद्धांतों का परीक्षण करते हैं और उन्हें जांचते हैं। इसलिए कहा जा सकता है विज्ञान की यह विशेषता भी प्रबंध में विद्यमान है। नंबर तीन, व्यापक वैधता। वैज्ञानिक सिद्धांत वैधता एवं उपयोग के लिए सार्वभौमिक होते हैं। प्रबंध के सिद्धांत वैज्ञानिक सिद्धांतों की तरह नहीं होते, इसलिए उनका प्रयोग सार्वभौमिक नहीं होता। उन्हें संगठनात्मक स्थिति के अनुसार परिवर्तित करना पड़ सकता है, इसलिए विज्ञान की यह विशेषता प्रबंध में उपस्थित नहीं होती। लेकिन प्रबंध के यह सिद्धांत प्रबंधकों को मानक तकनीक अवश्य प्रदान करते हैं, जिन्हें भिन्न-भिन्न परिस्थितियों में प्रयोग किया जा सकता है। अतः भौतिक विज्ञान, खगोल विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं जीव विज्ञान की भांति प्रबंध एक पूर्ण विज्ञान तो नहीं है, परंतु प्रबंध शास्त्री एर्नेस्ट डेल के अनुसार क्योंकि प्रबंध विज्ञान की कई अन्य विशेषताओं को शामिल किए हुए है, इसलिए प्रबंध को मृदु विज्ञान यानी सॉफ्ट साइंस कहा जा सकता है। दूसरी ओर क्योंकि प्रबंध एक सामाजिक प्रक्रिया भी है, इसलिए इसे एक सामाजिक विज्ञान भी कहा जा सकता है। सार रूप में कला एवं विज्ञान के रूप में प्रबंध एक दूसरे से भिन्न नहीं है, बल्कि एक दूसरे के पूरक हैं। अब तक की चर्चा से आप समझ चुके होंगे कि प्रबंध कला और विज्ञान दोनों है। कला के रूप में यह ज्ञान का व्यवस्थित निकाय है, व्यक्तिगत कौशल से भरा है और सृजनात्मकता एवं अभ्यास को सम्मिलित किए हुए है। तो दूसरी ओर विज्ञान के रूप में यह ज्ञान का व्यवस्थित निकाय है तथा सिद्धांतों, परीक्षणों एवं अनुभवों पर आधारित है। आइए बच्चों आगे बढ़ते हैं और प्रबंध का पेशे के रूप में अध्ययन करते हैं। अभी तक के अध्ययन में हम जान चुके हैं कि सभी प्रकार की संगठन प्रक्रियाओं में प्रबंधन आवश्यक है। हमने यह भी जाना कि संगठनों को उनका प्रबंधन करने के लिए कुछ विशिष्ट योग्यताओं एवं अनुभव की आवश्यकता होती है। अतः पेशे की ही भांति प्रबंध में भी विशिष्ट ज्ञान समूह, औपचारिक प्रशिक्षण व समाज के विभिन्न वर्गों की सेवा जैसी विशेषताएं सम्मिलित होती हैं। तो क्या प्रबंध एक पेशा भी है? चलिए प्रबंध की पेशे के रूप में विशेषताओं का अध्ययन करके इसका पता लगाते हैं।
नंबर एक, भली भांति परिभाषित ज्ञान का समूह। सभी पेशे भली भांति परिभाषित ज्ञान के समूह पर आधारित होते हैं, जिसे शिक्षा से अर्जित किया जा सकता है। प्रबंध की स्थिति में भी ज्ञान की व्यवस्थित निकाय की उपलब्धता होती है, अतः पेशे की यह विशेषता प्रबंध में भी पाई जाती है। नंबर दो, अवरोधित प्रवेश। पेशे में परीक्षा अथवा शैक्षणिक योग्यता के द्वारा प्रवेश सीमित होता है। उदाहरण के लिए, भारत में यदि किसी को चार्टेड अकाउंटेंट बनना है तो उसे भारतीय चार्टेड अकाउंटेंट संस्थान के द्वारा आयोजित की जाने वाली विशेष परीक्षा को पास करना होगा, जबकि प्रबंधक की नियुक्ति पर कोई कानूनी प्रतिबंध नहीं है। प्रबंध की शैक्षणिक योग्यता होने के बावजूद भी कोई भी व्यक्ति प्रबंधक बन सकता है। अतः वर्तमान समय में पेशे की यह विशेषता प्रबंध में उपस्थित नहीं है। नंबर तीन, पेशेवर संघों की उपस्थिति। सभी पेशे किसी न किसी पेशेवर संघ से जुड़े होते हैं, जो कि प्रवेश का नियमन करते हैं तथा कार्य करने के लिए प्रमाण पत्र जारी करते हैं तथा उनको लागू करते हैं। जैसे भारत में वकालत करने के लिए वकीलों को बार काउंसिल का सदस्य बनना होता है तथा चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए Indian chartered accountants of India के द्वारा प्रमाण पत्र हासिल करना होता है। परंतु प्रबंध के संदर्भ में एक प्रबंधक बनने के लिए ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन या इसके समकक्ष किसी भी अन्य प्रबंध संस्था व संगठन से पंजीकरण करवाना अनिवार्य नहीं है। इसलिए वर्तमान में पेशे की यह विशेषता भी प्रबंध में उपस्थित नहीं है। नंबर चार, नैतिक आचार संहिता। प्रत्येक पेशे के लिए पेशेवर संगठनों द्वारा एक निश्चित आचार संहिता बनाई गई है, जो उस पेशे के सभी पेशेवरों को निर्धारित नैतिक आधार संहिता के पालन के लिए बाध्य करती है। आचार संहिता के अंतर्गत पेशे से संबंधित नियम, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, नैतिकता आदि के पैमाने को सम्मिलित किया जाता है। कानून, चिकित्सा, लेखाशास्त्र आदि पेशों में आचार संहिता पहले से ही निश्चित कर दी गई है, लेकिन प्रबंध के संबंध में इस तरह की कोई समान आचार संहिता निश्चित नहीं की गई है और ना ही प्रबंध के कार्य में प्रवेश के लिए किसी लाइसेंस की आवश्यकता है। इसलिए वर्तमान में पेशे की यह विशेषता भी प्रबंध में उपस्थित नहीं है। नंबर पाँच, सेवा का उद्देश्य। प्रत्येक पेशे का मूल उद्देश्य पूर्ण निष्ठा के साथ अपने ग्राहकों की सेवा करना होता है। दूसरी ओर प्रबंध का मूल उद्देश्य संगठन को अपने उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता करना होता है। वर्तमान समय में कोई भी संस्था समाज हित के उद्देश्यों को ध्यान में रखकर ही विकास के अवसर तलाश सकती है। अतः आज के समय में प्रबंध केवल संस्था के लाभ को अधिकतम न करके सामाजिक उद्देश्य को भी महत्व देने लग गए हैं। इसलिए वर्तमान समय में प्रबंध में पेशे की यह विशेषता पूर्ण रूप से ना सही, परंतु आंशिक रूप से प्रबंध में अवश्य शामिल हो गई है। निष्कर्ष के रूप में यह कहा जा सकता है कि वर्तमान में पेशे की सभी विशेषताएं प्रबंध में उपस्थित नहीं हैं तथा इसे पूर्ण रूप से पेशे के रूप में भी मान्यता नहीं मिली है।
भारत के संदर्भ में प्रबंध का पेशे के रूप में अभी विकास हो रहा है। आने वाले समय में जैसे जैसे विकास की गति में तेजी आएगी वैसे वैसे प्रबंध को पेशे के रूप में स्वीकृति मिलती जाएगी। बच्चों, आगे बढ़ते हैं और अब हमारा अगला टॉपिक है प्रबंध के कार्य, फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। प्यारे बच्चों, इस अध्याय के प्रथम भाग में हमने प्रबंध को एक प्रक्रिया के रूप में पढ़ा था। प्रबंध की प्रक्रिया के रूप में इसमें नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण, निर्देशन एवं नियंत्रण जैसे एक दूसरे से संबंधित क्रियाओं को शामिल किया जाता है। इन सभी क्रियाओं को ही प्रबंध के कार्य अथवा तत्वों के नाम से जाना जाता है। अतएव प्रबंध के कार्य इस प्रकार हैं। नंबर एक, नियोजन। नंबर दो, संगठन। नंबर तीन, नियुक्तिकरण। नंबर चार, निर्देशन। नंबर पाँच, नियंत्रण। आइए इन सभी का विस्तार पूर्वक अध्ययन करते हैं। नंबर एक, नियोजन। नियोजन प्रबंध का प्राथमिक एवं आधारभूत कार्य है। नियोजन के अंतर्गत यह निश्चित किया जाता है कि क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है और किस व्यक्ति के द्वारा किया जाना है। यदि कार्य प्रारंभ करने से पूर्व इन सभी बातों का गहन विचार ना किया जाए तो व्यवसाय के उद्देश्यों को प्राप्त नहीं किया जा सकता। नियोजन की प्रक्रिया में उद्देश्य निर्धारित करना, सीमाओं को परिभाषित करना, वैकल्पिक कार्यवाहियों की पहचान करना, वैकल्पिक कार्यवाहियों का मूल्यांकन करना, सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चयन करना, योजना को लागू करना एवं समीक्षा करना शामिल होता है। नंबर दो, संगठन, ऑर्गेनाइजिंग। संगठन संस्था के सदस्यों में संबंध स्थापित करने की प्रक्रिया है। इन संबंधों की स्थापना अधिकार और उत्तरदायित्व के रूप में की जाती है। संस्था में प्रत्येक सदस्य को विशेष उत्तरदायित्व या कार्य सौंपा जाता है और उन्हें अपना कार्य पूरा करने के लिए उनके अनुरूप अधिकार प्रदान किए जाते हैं। संगठन में निम्न चरण शामिल किए जाते हैं। उद्देश्यों की प्राप्ति और योजनाओं को क्रियान्वित करने के लिए आवश्यक क्रियाओं को पहचानना, क्रियाओं का समूहीकरण करना, कर्मचारियों को कार्य सौंपना, उच्च अधिकारियों और अधीनस्थों के बीच अधिकार उत्तरदायित्व संबंध स्थापित करना। नंबर तीन, कर्मचारी नियुक्तिकरण, स्टाफिंग। कर्मचारी नियुक्तिकरण प्रबंध का तीसरा कार्य है। इसका संबंध सही कार्य के लिए सही व्यक्ति को ढूंढने से है। प्रबंध के इस कार्य के अंतर्गत संस्था के विभिन्न रिक्त पदों के लिए उपयुक्त, योग्य एवं शिक्षित अधिकारियों एवं कर्मचारियों की नियुक्ति की जाती है। इसे ही मानव संसाधन कार्य भी कहते हैं। नियुक्तिकरण में निम्न क्रियाएं शामिल की जाती हैं। मानव शक्ति नियोजन, कर्मचारियों की भर्ती एवं चयन, कर्मचारियों के कार्य पर नियुक्ति, कर्मचारियों का प्रशिक्षण तथा विकास, कर्मचारियों के निष्पादन का मूल्यांकन।
नंबर चार, निर्देशन, डायरेक्टिंग। प्रबंध के चौथे कार्य निर्देशन में मुख्य चार क्रियाओं को शामिल किया जाता है। पहला, पर्यवेक्षण। इसका अर्थ है अपने अधीनस्थों पर निगरानी रखना। पर्यवेक्षण यह सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक होता है कि अधीनस्थ दिए गए निर्देशन का पालन कर रहे हैं या नहीं, तथा संसाधनों का उचित उपयोग हो रहा है या नहीं। दूसरा, संप्रेषण। संप्रेषण अथवा संदेशवहन विचारों, तथ्यों, भावनाओं को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक हस्तांतरित करने व समझने की कला है। एक प्रबंधक को अपने अधीनस्थों को यह बताना पड़ता है कि उन्हें क्या करना है, कैसे करना है और कब करना है, तथा साथ ही उसे उनकी प्रतिक्रियाओं को भी जानना जरूरी होता है। इन सब के लिए प्रभावपूर्ण संचार व्यवस्था का विकसित किया जाना अति आवश्यक होता है। इस प्रकार संदेश वहन निर्देशन में आपसी समझ को बढ़ाकर सहयोग की भावना को भी पैदा करता है, जिससे संगठन में समन्वय का वातावरण तैयार होता है। तीसरा, नेतृत्व। यह वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्रबंधक अपने अधीनस्थों के व्यवहार को निर्देशित तथा प्रभावित करता है। प्रबंधक अपने नेतृत्व व्यवहार कुशलता से ही संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अपने अधीनस्थों का सहयोग प्राप्त करने में सफल होता है। चौथा, अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा से अभिप्राय अधीनस्थों को संस्था के उद्देश्य प्राप्त करने के लिए उत्साहपूर्ण कार्य करने के लिए प्रेरित करने से है। एक सफल प्रबंधक कर्मचारियों को उत्साहित करने के लिए विभिन्न अभिप्रेरक तकनीकों का प्रयोग करता है। इसमें कर्मचारियों को प्रेरित करने के लिए वित्तीय अथवा अवित्तीय दोनों प्रकार की प्रेरणाएं शामिल हो सकती हैं। नंबर पाँच, नियंत्रण, कंट्रोलिंग। प्रबंध के अंतिम कार्य नियंत्रण से अभिप्राय वास्तविक परिणामों को इच्छित परिणामों के निकट लाना व इसमें आवश्यक सुधारात्मक कार्यवाही करना है। नियंत्रण में वास्तविक कार्य की प्रमापित कार्य से तुलना करके विचलनों का पता लगाया जाता है तथा सुधारात्मक कार्यवाही की जाती है ताकि भविष्य में कार्य सुचारू रूप से चल सके। नियंत्रण प्रबंध का एक महत्वपूर्ण कार्य है तथा नियंत्रण कार्य के बिना अन्य सभी प्रबंध कार्य प्रभावी रूप से पूरे नहीं किया जा सकता। नियंत्रण प्रक्रिया में निम्न चरण शामिल होते हैं। प्रत्येक क्रिया के लिए प्रमापों का निर्धारण करना, प्रत्येक विभाग एवं व्यक्ति की वास्तविक प्रगति को मापना, वास्तविक कार्य की प्रमापित कार्य से तुलना करना। यदि वास्तविक कार्य प्रमापित कार्य के अनुरूप नहीं है तो उसको पता लगाना तथा सुधारात्मक कार्यवाही करना। बच्चों आगे बढ़ते हैं और अब हमारा अगला टॉपिक है समन्वय, कोऑर्डिनेशन। हमने अभी तक यह पढ़ा कि किसी संगठन के प्रबंधन की प्रक्रिया में प्रबंध को पांच एक दूसरे से संबंधित कार्य करने होते हैं।
बच्चों, पांच कार्यों के अतिरिक्त भी एक महत्वपूर्ण कार्य है जिसे प्रबंधक को करना पड़ता है, जिसे समन्वय कहा जाता है। सामान्य शब्दों में समन्वय का अर्थ संगठन की विभिन्न क्रियाओं और संसाधनों को एकीकृत करना और उनमें सामंजस्य स्थापित करना है। समन्वय का शाब्दिक अर्थ है तालमेल। अतः समन्वय का अर्थ व्यवसाय की विभिन्न क्रियाओं को संतुलित करना है ताकि व्यवसाय के उद्देश्यों को आसानी से प्राप्त किया जा सके। समन्वय की परिभाषा। प्रबंध शास्त्री थियो हैमन के अनुसार समन्वय अधीनस्थ कर्मचारियों के कार्यों का इस प्रकार परस्पर मिलान करता है कि प्रत्येक कर्मचारी के कार्य की गति, प्रगति और श्रेणी दूसरे कर्मचारी के कार्य की गति, प्रगति तथा श्रेणी से मेल खाए तथा आपस में मिलकर संस्था के समान उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक हो। आइए समन्वय के अर्थ को एक चलचित्र जो कि वास्तविक घटना पर आधारित है से समझते हैं। यह मुंबई के एक डब्बा वाले सिक्स सिग्मा व्यावसायिक उद्यम की कहानी है। यह डब्बे वाले ऐसे लोगों का समूह है जो मुंबई शहर में काम कर रहे सरकारी और गैर सरकारी कर्मचारियों को दोपहर का खाना कार्यस्थल पर पहुंचाने का काम करता है। जब लोग सुबह जल्दी घरों से अपने काम के लिए निकल जाते हैं, तब दोपहर में उनको घर का ताज़ा और गर्म खाना उपलब्ध करवाने के लिए इन डब्बे वालों का विशेष योगदान रहता है। डब्बे वालों द्वारा दोपहर के खाने को समय पर उसके गंतव्य स्थान तक पहुंचा देना उनकी पद्धति में श्रेष्ठ समन्वय को दर्शाता है। पहले डब्बे वाला घर से टिफ़िन लेता है और फिर घर से इसके सबसे नज़दीकी रेलवे स्टेशन तक ले जाता है। वहाँ पहले से ही उपस्थित दूसरा डब्बे वाला उसे गंतव्य स्थलों के अनुसार अलग-अलग मालवाहक डब्बों में रख देता है। आगे तीसरा डब्बे वाला गंतव्य स्थल के सबसे निकट के स्टेशन तक डब्बों की निगरानी करता हुआ साथ-साथ जाता है और चौथा डब्बे वाला रेलवे स्टेशन से डब्बों को लेकर दफ्तरों में दे देता है। दोपहर तक मुंबई की सड़कों पर हज़ारों डब्बे वाले साइकिल पर घर का बना गरम-गरम खाना उनके ग्राहकों तक पहुंचा देते हैं। इस टिफ़िन वितरण के पूरे कार्य के लिए कम से कम तकनीक की आवश्यकता पड़ती है। ये डब्बा वाले कम पूंजी से कार्य करते हैं एवं अपने कार्य के लिए साइकिल, ठेलियों एवं स्थानीय रेलगाड़ियों का प्रयोग करते हैं। इस प्रकार जो व्यक्ति इस स्थानीय गंतव्य पते के अनुसार भली भांति परिचित होता है, उसे ही इस कार्य के लिए चुना जाता है। कार्य में किसी प्रकार की रुकावट न आए, इसलिए नए कर्मचारी महीनों तक अपने वरिष्ठ कर्मचारियों की निगरानी में कार्य करते हैं। समय की पाबंदी एवं समय प्रबंधन डब्बा वालों की कार्यसूची में सर्वोच्च स्थान पर होता है। परिस्थितियां कैसी भी हों, डब्बा वाले अपनी सेवा में कुछ मिनट की भी देरी नहीं करते और यह सब उचित समन्वय के कारण ही संभव हो पाता है।
आइए बच्चों, आगे बढ़ते हैं और समन्वय की प्रकृति का अध्ययन करते हैं। नंबर एक, समन्वय सामूहिक कार्यों में एकात्मकता लाता है। समन्वय संगठन में कार्य कर रहे सभी व्यक्तियों और समूहों के प्रयासों को क्रमबद्ध करने, उनमें सामंजस्य स्थापित करने में सहायक होता है। समन्वय ऐसे हितों में जो कि एक दूसरे से संबंधित नहीं हैं तथा एक दूसरे से भिन्न हैं, उनकी उद्देश्यपूर्ण कार्य गतिविधियों में भी एकात्मकता लाता है। नंबर दो, समन्वय कार्यवाही में एकता लाता है। समन्वय का उद्देश्य समान उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए कार्यवाहियों में एकता लाना है। यह विभिन्न विभागों को जोड़ने का कार्य करता है तथा यह सुनिश्चित करता है कि सभी क्रियाएँ संगठन के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए की जाएँ। उदाहरण के लिए, क्रय तथा विक्रय विभागों को अपनी क्रियाओं को इस ढंग से समन्वित करना होता है ताकि क्रय आदेशों की पूर्ति समय से की जा सके। नंबर तीन, समन्वय निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। समन्वय प्रबंध में नियोजन के प्रारंभ से नियंत्रण तक प्रत्येक क्रिया में साथ साथ निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। व्यवसाय में अनेकों प्रकार की क्रियाएँ की जाती हैं। इनमें कोई ना कोई क्रिया आवश्यकता से अधिक या कम होती रहती है, जो पूरे संतुलन को बिगाड़ सकती है। इन सभी क्रियाओं में संतुलन बनाए रखने के लिए उन पर लगातार निगरानी बनाए रखने की आवश्यकता होती है, जो केवल निरंतर समन्वय के द्वारा ही संभव हो सकती है। नंबर चार, समन्वय सर्वव्यापी कार्य है। यह सभी क्षेत्रों अर्थात व्यावसायिक तथा गैर व्यावसायिक क्षेत्रों में समान रूप से लागू होता है। जैसे एक शिक्षण संस्थान में टाइम टेबल बनाना, क्रिकेट के मैदान में खेल के सभी खिलाड़ियों का सामंजस्य के साथ जीत के लिए मिलजुल कर प्रयास करना तथा व्यावसायिक संस्था के उद्देश्यों के लिए सभी विभागों का एक दूसरे के साथ तालमेल बनाकर कार्य करना समन्वय स्थापित करने का एक अच्छा उदाहरण है। अतः समन्वय एक सार्वभौमिक क्रिया है। नंबर पाँच, समन्वय सभी प्रबंधकों का उत्तरदायित्व है। समन्वय की आवश्यकता सभी विभागों तथा प्रबंध के सभी स्तरों पर होती है। समन्वय केवल उच्च प्रबंधकों का उत्तरदायित्व नहीं है, बल्कि सभी स्तर के प्रबंधक अपने अपने विभागों तथा इकाइयों में समन्वित प्रयास लाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। समन्वय उच्च स्तर, मध्य स्तर व निम्न स्तर इन तीनों स्तरों पर समान रूप से लागू होता है। नंबर छः, समन्वय सोचा समझा कार्य है। प्रत्येक प्रबंधक अव्यवस्था से बचने के लिए संगठन की क्रियाओं को समन्वित करने का प्रयत्न करता है। समन्वय के बिना व्यक्तियों के प्रयासों को एकीकृत नहीं किया जा सकता। इसलिए समन्वय एक सोचा समझा कार्य है, जो कि संस्था के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए सभी क्रियाओं में एक रूपता स्थापित करने के लिए किया जाता है। समन्वय के संबंध में एक महत्वपूर्ण प्रश्न यह उठता है कि क्या प्रबंध के अन्य कार्यों की श्रृंखला में प्रबंध के छठे कार्य के रूप में समन्वय को शामिल किया जाए अथवा नहीं।
कुछ प्रबंध विशेषज्ञों का मानना है कि समन्वय प्रबंध का ही एक कार्य है, परंतु आधुनिक प्रबंध विशेषज्ञ कुंट्ज एंड ओडोनेल ने इस विचारधारा का समर्थन किया है कि समन्वय प्रबंध का सार है, अर्थात समन्वय कोई अलग से कार्य नहीं है, बल्कि यह प्रबंध के सभी कार्यों में विद्यमान है और इन सभी का एक अभिन्न अंग है। उन्होंने समन्वय को प्रबंध का सार कहा है, अर्थात समन्वय प्रबंध के सभी कार्यों में व्याप्त है। उनके अनुसार प्रबंध के प्रथम कार्य अर्थात नियोजन में भी समन्वय निहित होता है। जब भी प्रबंधक नियोजन कार्य में व्यस्त होता है, उस समय उसके विचार का मुख्य केंद्र बिंदु समन्वय ही होता है। वह विभिन्न विभागों की क्रियाओं को ध्यान में रखकर ही नियोजन करता है। उसी प्रकार प्रबंध के दूसरे कार्य संगठन में भी समन्वय बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि संगठन का निर्धारण करते समय भी एक प्रबंधक का प्रयास सभी विभागों में अनेक व्यक्तियों के मध्य आपसी तालमेल को स्थापित करना रहता है। प्रबंध के तीसरे कार्य नियुक्तिकरण की प्रक्रिया में भी प्रबंधक का यही प्रयास रहता है कि सभी पदों को योग्य एवं अनुभवी व्यक्तियों के द्वारा भरा जाए, ताकि संस्था की सभी क्रियाएँ बिना रुकावट चलती रहें, जो कि समन्वय के द्वारा ही संभव है। चौथे कार्य निर्देशन में भी प्रबंधक इस बात का ध्यान रखता है कि आदेश व निर्देश इस बात को ध्यान में रखकर दिए जाएँ कि अन्य लोगों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। वह इसके सभी विपरीत प्रभावों को टालने एवं उनके मध्य तालमेल स्थापित करने की कोशिश करता है। प्रबंध के अंतिम कार्य नियंत्रण में भी संस्था के उद्देश्यों, उन्हें प्राप्त करने के लिए उपलब्ध साधनों तथा मानवीय प्रयासों में संतुलन स्थापित करने की आवश्यकता होती है, जो कि समन्वय के द्वारा ही संभव हो सकता है। अगर प्रबंध के स्तरों की बात की जाए तो समन्वय की आवश्यकता सभी स्तरों पर भी एक समान रूप से पाई जाती है। समन्वय का संबंध किसी एक प्रबंध के स्तर से नहीं है, बल्कि इसकी आवश्यकता अथवा महत्व प्रबंध के सभी स्तरों पर एक समान होती है। किसी काम को यदि एक ही व्यक्ति कर रहा हो तो समन्वय की आवश्यकता ही नहीं उत्पन्न होगी, क्योंकि सारा काम एक ही व्यक्ति द्वारा संपन्न किया जाएगा। परंतु वास्तव में ऐसा नहीं होता। संगठन में समूह में कार्य किया जाता है। प्रबंध के सभी स्तरों पर अनेकों व्यक्ति कार्य कर रहे होते हैं और उन सभी व्यक्तियों के कार्य में केवल समन्वय के द्वारा ही आपसी तालमेल स्थापित किया जा सकता है। प्रबंध के तीनों स्तरों को एक नज़र में देखा जाए तो यह भी अपने आप में एक समूह बन जाता है और समूह का नाम आते ही पुनः समन्वय की आवश्यकता अनुभव होती है। प्रबंध के तीनों स्तरों पर व्यक्तिगत रूप से भी और सामूहिक रूप से भी समन्वय की आवश्यकता हमेशा बनी रहती है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि समन्वय का संबंध सामूहिक प्रयासों के साथ है। प्रबंध के प्रत्येक स्तर का काम अनेक व्यक्तियों द्वारा सामूहिक रूप से पूरा किया जाता है और इस काम को सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए उनमें समन्वय की आवश्यकता होती है। अतः इस अध्ययन से यह स्पष्ट हो जाता है कि समन्वय प्रबंध का सार है। प्यारे बच्चों, गृह कार्य के रूप में आप निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर अपने नोटबुक में नोट करें। प्रश्न संख्या एक, प्रबंध के अर्थ एवं उद्देश्यों का वर्णन करें। प्रश्न संख्या दो, कला विज्ञान एवं पेशे के रूप में प्रबंध की प्रकृति की विवेचना करें। प्रश्न संख्या तीन, प्रबंध के विभिन्न स्तरों का चित्र सहित वर्णन करें। प्रश्न संख्या चार, प्रबंध के विभिन्न कार्यों और इसके महत्व की व्याख्या करें। प्रश्न संख्या पाँच, समन्वय की प्रकृति एवं समन्वय की प्रबंध के सार के रूप में व्याख्या करें। बच्चों, भाग दो की इस कक्षा के साथ ही हम व्यवसाय अध्ययन के अध्याय एक को आज समाप्त करते हैं। आशा है आपको समझ आया होगा। अध्याय दो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।